मूवी का start Willy Wonka chocolate factory में चॉकलेट बनने के प्रोसेस से होता है, जिसमें रैंडमली किसी फाइव चॉकलेट पैकेट्स में गोल्डन टिकट रखी जाती है और उसे पूरी दुनिया में सप्लाई किया जाता है। ये कहानी एक ऑर्डिनरी गरीब लड़के Charlie Bucket की है, जो ना तो बहुत ज़हीन है और ना ही अमीर, जिसका घर सिर्फ़ एक कमरे जितना है और वो बाकी सोसाइटी से कनेक्टेड भी नहीं है। चार्ली का बाप अपने काम से वापसी पे कुछ खराब टूथपेस्ट के ढक्कन उसको ला के देता है और वो खराब ढक्कन देख के चार्ली बहुत खुश होता है और अपने उन ढक्कन के बने Willy Wonka chocolate factory के मॉडल में लगा देता है। ग्रैंडपा जो उसे बताते हैं कि वो 20 साल पहले उस factory में काम करते थे। 15 साल पहले Willy Wonka ने दुनिया की सबसे बड़ी chocolate factory बनाई, जो दुनिया की हर factory से कम से कम 60 परसेंट बड़ी है। इंडिया के प्रिंस पौंडीचेरी इससे इम्प्रेस होकर Willy Wonka को अपने लिए एक चॉकलेट पैलेस बनाने का प्रोजेक्ट देते हैं। Willy Wonka वो पैलेस बनाने के बाद आगाह भी करता है कि ये ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा, लेकिन प्रिंस ने उसकी एक ना सुनी। जल्द ही एक बहुत सनी डे में वो महल सच में मेल्ट होके तबाह हो गया। जब वोंका वापस आया तो उसे अपनी factory में होने वाली जासूसी का इल्म हुआ। दूसरी चॉकलेट कंपनी अपने स्पाइस को यहाँ सीक्रेट रेसिपी चोरी करने के लिए भेजते हैं। अब हर दूसरी लोकल कंपनी भी विली का सीक्रेट इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करते हुए अपना कारोबार बढ़ाती है। Willy Wonka किसी भी वार्निंग के बगैर सब एम्प्लॉइज को निकाल देता है और अपनी factory बंद कर देता है। बहुत अरसे बाद Willy Wonka factory रीओपन होती है और Willy Wonka अपनी factory में पूरी दुनिया में से पाँच बच्चों को इनवाइट करता है, जिनको वो गोल्डन टिकट्स मिलेंगी। उन बच्चों में से किसी के लिए बहुत बड़े इनाम का ऐलान किया जाता है। पूरी दुनिया में तहलका मच जाता है। चार्ली के घर वाले उसे उसकी बर्थडे पे एक चॉकलेट गिफ्ट करने का सोचते हैं कि शायद उसमें भी एक टिकट निकल आए। इसके बाद फाइनली पहला टिकट रिवील होता है। वो जर्मनी के एक बहुत ही मोटे बच्चे अगस्टस ग्लूप के पास निकलती है। वो इतनी चॉकलेट्स खाता था कि उसमें से एक टिकट निकलना बहुत मामूली सी बात थी। दूसरा गोल्डन टिकट इंग्लैंड के एक बहुत अमीर इंसान की जिद्दी बेटी वेरुका सॉल्ट के पास है, जो अपनी बेटी की जिद पूरी करने के लिए अपनी factory के हर वर्कर से चॉकलेट के लाखों बॉक्सेस ओपन करवाता है ताकि टिकट मिल जाए। चार्ली अपनी फैमिली के साथ टीवी पे देखता है कि कैसे उस जिद्दी लड़की ने बिना ढूंढे ही अपने बाप के पैसों की वजह से टिकट हासिल कर ली है। चार्ली के पेरेंट्स उसके बर्थडे से पहले ही उसके लिए चॉकलेट लेके आते हैं। बहुत उम्मीदों के साथ वो सब के साथ बैठ के वो चॉकलेट खोलता है, लेकिन उसमें से कोई भी टिकट नहीं निकलती। चार्ली को बुरा तो लगता है, पर वो अपना दिल छोटा किए बगैर वो चॉकलेट सबके साथ शेयर करता है।
अगले दिन पता चलता है कि तीसरी गोल्डन टिकट जॉर्जिया की एक बच्ची वायलेट बाउरिगार्ड के पास से मिलती है, जो एक बबल गम चैंपियन है। उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है। चार्ली के ग्रैंड पेरेंट्स इस बात पे अफसोस करते हैं कि कैसे अनडिजर्विंग कैंडिडेट्स ये टिकट्स इतनी आसानी से हासिल कर रहे हैं। चौथी गोल्डन टिकट एक इंतहाई बदतमीज बच्चे माइक टीवी के पास होती है, जिसने वेदर डिस्ट्रीब्यूशन डेट और कैलकुलेशन से ही पता लगा लिया होता है कि वो गोल्डन टिकट वाली चॉकलेट कहाँ से मिलेगी। उसे ना तो चॉकलेट्स पसंद है, ना ही उसने एक भी चॉकलेट आज तक खाई है। चार्ली के फादर की जॉब भी छुट जाती है, क्योंकि शहर में बच्चों के ज्यादा चॉकलेट्स खाने की वजह से टूथपेस्ट की डिमांड बहुत बढ़ गई है और अब उन्होंने मिस्टर बकेट की जगह उनका काम करने के लिए एक मशीन ले आए हैं। वो अपने घर में अपने जॉबलेस होने का किसी को नहीं बताते। ग्रैंडपा जो के पास कुछ पैसे सेव्ड होते हैं, वो चार्ली के मना करने के बावजूद उसको इन पैसों की चॉकलेट लाने का कहते हैं। वो उसकी चॉकलेट ले आता है। एक बार फिर वो दोनों बहुत उम्मीद से उसको खोलते हैं, लेकिन उसमें इस बार भी गोल्डन टिकट नहीं निकलती। वो फिर से ना उम्मीद हो जाता है। चार्ली एक दफा कहीं जा रहा होता है कि रास्ते में उसे एक नोट दिखता है। वो उसकी एक चॉकलेट खरीदता है। कैंडी शॉप पे ही वो उसे खोलता है और उसे बिल्कुल यकीन नहीं आता कि उसके हाथ में वाकई एक असली गोल्डन टिकट है। आसपास खड़े लोग उसे बहुत ज्यादा ऑफर्स देते हैं कि वो टिकट उनमें से किसी को दे दे। शॉपकीपर उसे वहाँ से फौरन जाने को कहता है ताकि कोई उससे ले ना ले ये टिकट। वो भाग के ये टिकट घर ले जाता है। ग्रैंडपा जो जो कि बहुत अरसे से बीमार हैं, वो चॉकलेट देख के उठकर नाचने लग जाते हैं। अपने बेटे से कहते हैं कि इसे पढ़ के सुनाओ। उसमें लिखा होता है कि एक फेब्रुअरी को सब बच्चे अपने साथ किसी एक पेरेंट को लेके पूरे एक दिन के लिए फैक्ट्री आ सकते हैं और वो वापसी पे अपने साथ चॉकलेट से भरे ट्रक ले जा सकते हैं, जिसे वो लाइफ टाइम भी खत्म नहीं कर सकते। लेकिन इनमें से एक बच्चे को कोई ऐसा इनाम मिलेगा जो उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। ग्रैंडपा जो उसके साथ जाने के लिए बहुत एक्साइटेड होते हैं कि चार्ली मना कर देता है कि मुझे एक औरत ने दुकान में बहुत अच्छी ऑफर दी थी, मैं उसे बेच के पैसा कमा सकता हूँ। इतने में ग्रैंडपा जॉर्ज उसे अपने पास बुला के समझाते हैं कि कुछ चीजें पैसों से बढ़ के होती हैं, पैसे सबके पास हैं, लेकिन ये टिकट अनमोल है जो सबके पास नहीं है। इस पे चार्ली राजी हो जाता है और अगली सुबह पांचों बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ वहाँ पहुँचते हैं, लेकिन उसके साथ साथ बहुत ज्यादा आवाम भी ये मंजर देखने पहुँचती है। एक आवाज आती है कि अंदर आइए। वो सब अंदर जाते हैं और दरवाजा बंद हो जाता है। उनका इस्तकबाल एक सॉन्ग से होता है जो विली वोंका के ऊपर बना है। एंटर होते ही सब विली वोंका पे अपना इम्प्रेशन जमाने जाते हैं। बच्चे बहुत वियर्ड क्वेश्चनिंग भी करते हैं, जिनका विली वोंका भी वियर्ड जवाब ही देता है। विली वोंका फैक्ट्री में वेलकम करता है। वो उन सबको एक ऐसी जगह ले जाता है जो पूरी चॉकलेट से बनी होती है। चॉकलेट की घास, नहर और इवन आबशार भी चॉकलेट से बने होते हैं। Willy Wonka बताता है कि इस रूम में हर चीज एडिबल है। खुशी से बच्चे इधर उधर बिखर जाते हैं कि उनकी नजर एक बौने इंसान पे पड़ती है। सबके पूछने पे Willy Wonka बताता है कि एक दफा वो ऊम्पा लूप्स जंगल में चॉकलेट्स के न्यू फ्लेवर तलाश करने गया था। ये बोनों की आर्मी वहाँ ट्रीज के ऊपर रहती है जो अपनी हिफाजत खुद करते हैं और वो सिर्फ कोको चाहते हैं। वहाँ Willy Wonka उनसे डील करता है कि आपकी आर्मी मेरी factory में काम करेगी तो मैं उन्हें सारी उम्र चॉकलेट्स दूंगा। इसी दौरान अगस्टस नदी से चॉकलेट टेस्ट करने जाता है कि वो उसमें गिर जाता है और वहीं एक बड़ा सा पाइप आता है जो नदी से चॉकलेट सक करता है और आज उसी फ्लो में अगस्टस भी उस पाइप में फंस जाता है। सब ऊम्पा लूम्पा के एक साथ अगस्टस पे एक गाना गाते हैं जिस पे सब हैरान हो जाते हैं कि इन्हें कैसे पता था कि अगस्टस गिरने वाला है और उस पे सॉन्ग तैयार है। अगस्टस की माँ बहुत परेशान हो जाती है और उसे Willy Wonka बताता है कि ये पाइप में chocolate factory में जाता है और एक ऊम्पा लूम्पा को ऑर्डर देता है कि उसकी माँ को वहाँ ले जाइए। बाकी सब आगे जर्नी स्टार्ट करते हैं। एक ड्रैगन नुमा कश्ती जो कि ऊम्पा लूम्पा चला रहे होते हैं, सब उसमें बैठते हैं। Willy Wonka Charlie को उस नदी में चॉकलेट निकाल के टेस्ट करने को कहता है। तारीफ के बाद वो पूछता है कि आपने अपनी लाइफ की पहली चॉकलेट कब खाई थी और वो फ्लैशबैक में चला जाता है। उसके फादर शहर के बहुत बड़े डेंटिस्ट थे और उसे याद आता है कि कैसे हर हैलोवीन पे वो चॉकलेट्स इकट्ठे करके लाते थे। उसके बाप ने उसके पूरे फेस पे ब्रेसेस लगाए होते हैं ताकि उसके दांत खराब ना हो जाएं और उसके सामने उसके लिए ली हुई सारी चॉकलेट्स जला देते हैं। इतने में एकदम वो नदी बहुत तेजी से चलना शुरू हो जाती है। हर तरफ न्यू न्यू रूम्स नजर आ रहे होते हैं और फिर कश्ती Willy Wonka के फेवरेट रूम के बाहर जा रुकती है। इन्वेंटिंग रूम, वहाँ एक न्यू बबल गम इन्वेंट हो रही होती है। Willy Wonka अभी भी बता ही रहा होता है कि ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि इसमें थ्री टाइम्स के खाने के फ्लेवर्स मौजूद हैं, लेकिन ये भी अभी इसमें कुछ कमियां हैं। उसकी पूरी बात सुने बगैर ही वायलेट उसे बबल गम को खा लेती है और आहिस्ता आहिस्ता वो ब्लूबेरी की तरह ब्लू हो जाती है और फूलने लग जाती है। इस पे फिर एक बार ऊम्पा लूम्पा वायलेट पे गाना गाते हैं कि कैसे उसने पूरी बात जाने बगैर ही उसको खा लिया। उसकी माँ बहुत परेशान हो जाती है, जिस पे Willy Wonka हल्का सा मजाक कर देता है और ऊम्पा लूम्पा को ऑर्डर देता है कि वायलेट में जूस बढ़ गया है जिसको स्क्वीज करके उसमें से निकाल लें और बाकी लोग अपना टूर एक दफा फिर शुरू करते हैं। माइक टीवी के पूछने पे वो बताता है कि उस रात उसकी जली हुई चॉकलेट्स में से एक बच गई थी जो उसने अगली सुबह खाई। वो उसकी लाइफ की पहली चॉकलेट थी और फिर उसने कई चॉकलेट्स खाई। अब वो सब एक नट रूम के बाहर पहुंचते हैं। वेरुका सॉल का बाप Willy Wonka को बताता है कि यहाँ हमारा प्रोफेशन मिलता है। उसकी भी नट की factory है। Willy Wonka बताता है कि उसके पास यहाँ हाईली ट्रेंड स्क्विरल्स हैं जो अच्छा नट रख लेती हैं और खराब फेंक देती हैं। वो जिद्दी लड़की अपने बाप से कहती है कि मुझे एक स्क्विरल चाहिए। Willy Wonka उसके बाप के इसरार पे बताता है कि वो स्क्विरल्स नहीं बेचता। इस पर वरुका खुद नीचे जाती है। उन स्क्विरल्स को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो सब उसके ऊपर चढ़ जाती हैं और वो ये चेक करती हैं कि क्या ये एक अच्छा नट है या नहीं, जिस पे वो उसे खराब नट समझ के गार्बेज में फेंक देती हैं। उसका बाप उसको बचाने की कोशिश करता है, लेकिन कर नहीं पाता। ऊम्पा लूम्पा यहाँ फिर एक गाना गाते हैं जिसपे वो बताते हैं कि वो जिद्दी इसलिए थी क्योंकि उसका बाप उसकी हर जिद पूरी कर देता था। एक स्क्विरल की मदद से उसका बाप भी वहीं पहुंच जाता है जहां उसकी बेटी वरुका गई थी। बाकी लोग Willy Wonka के साथ एक लिफ्ट में जाते हैं जो दुनिया की सबसे अनोखी लिफ्ट है, जो ऊपर नीचे के अलावा दाएं बाएं हर जगह मूव कर सकती है। इस ग्लास एलिवेटर में वो लोग चंद रूम्स और देखते हैं और फिर उनमें से किसी ने Willy Wonka पे उसके पास्ट के बारे में पूछा कि आपने आखिर ये सब शुरू कैसे किया, तो वो बताता है कि कैसे उसके बाप ने उसको कैंडी खाने से मना किया था, जिस पे वो घर छोड़ के चला गया था। वो एक म्यूजियम में जाता है और फ्लैशबैक से वापस आते ही वो लोग फिर टेलीविजन रूम में जाते हैं। टेलीविजन रूम में Willy Wonka ने एक इनोवेशन ये की है कि वो एक चॉकलेट बार अपनी टीवी की बदौलत रियल लाइफ से टीवी के अंदर ले जा सकता है। सब उस चॉकलेट को टीवी में देख भी सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। किसी को Willy Wonka की बात पे यकीन नहीं आता तो वो उन्हें एक प्रैक्टिकल करके दिखाता है। Charlie Willy Wonka के कहने पे टीवी से चॉकलेट निकाल लेता है। माइक टीवी इसे एक टाइम ट्रेवल की मशीन समझता है और भाग के इसमें चला जाता है। Willy Wonka के मना करने के बावजूद वो उस मशीन का बटन दबा देता है। उस पे लेजर लाइट चलती है और वो बच्चा भी चॉकलेट की तरह गायब हो जाता है। वो टीवी में नजर तो आ जाता है बट उसका साइज बहुत छोटा हो गया होता है। ऊम्पा लूम्पा यहाँ भी एक गाना गाते हैं जो अब माइक टीवी पे बना है। एक चैनल रोका जाता है और माइक का बाप उसको टीवी से निकालता है। फिर अब वो बहुत छोटा हो चुका है। उसका बाप परेशानी में पूछता है कि ये अपने वापस साइज में कैसे आएगा, जिस पे Willy Wonka जवाब देता है कि मुझे नहीं पता। और वो ऊम्पा लूम्पा को माइक और उसके बाप को स्ट्रेचिंग रूम में ले जाने का कहता है। Willy Wonka को अब एहसास होता है कि अब सिर्फ एक बच्चा रह गया है, Charlie, क्योंकि बाकी बच्चे अपनी बेवकूफियों की वजह से पूरा टूर भी नहीं कर सके। वो बहुत खुश होता है। Charlie ही अब असल इनाम का हकदार है। Charlie, ग्रैंडपा जो और Willy Wonka उस ग्लास एलिवेटर में जाते हैं। अप एंड डाउन का एक बटन दबा के वो factory से बाहर निकल जाते हैं, जिस पे ग्रैंडपा जो बहुत घबरा जाते हैं। बाहर आके वो देखते हैं कि चारों बेचारे बुरे हाल में बाहर जा रहे होते हैं।
अगस्टस चॉकलेट से भरा हुआ होता है। वायलेट पूरी ब्लू हो चुकी होती है। वरुका और उसका बाप गार्बेज से लदे हुए होते हैं और माइक टीवी स्ट्रेचिंग की वजह से बहुत पतला और बहुत लंबा हो जाता है। चार्ली ये सब देख के Willy Wonka के पूछने उसे अपने घर ले जाता है। वो ग्लास एलिवेटर उसके घर को तबाह करके अंदर रुकती है। चार्ली के पेरेंट्स उसे देख के बहुत खुश हो जाते हैं। Willy Wonka उसे बताता है कि वो इनाम में अपनी chocolate factory Charlie को गिफ्ट करने वाला है, क्योंकि एक दिन उसे अपने हेयर कटिंग के दौरान अपना एक वाइट बाल दिखा था और वो सोच में पड़ जाता है कि मेरे बाद कौन मेरी factory और ऊम्पा लूम्पा का ख्याल रखेगा और वो चार्ली को अकेले उसके साथ जाने को कहता है, लेकिन चार्ली उसे मना कर देता है कि वो अपनी फैमिली को छोड़ के दुनिया की कोई चीज एक्सेप्ट नहीं करेगा। इस पर Willy Wonka बहुत अफसुर्दा होके वहाँ से चला जाता है। चार्ली के फादर को उसी टूथपेस्ट की factory में एक जॉब मिल जाती है। उनके घर के हालात पहले से बहुत बेहतर होने लगते हैं। Willy Wonka बहुत सैड हो जाता है और अपने ऊम्पा लूम्पा डॉक्टर से बात करते हुए उसे एक आइडिया आता है। अगले दिन वो चार्ली के पास अपनी शक्ल छुपा के जाता है और पूछता है कि क्या तुमने कभी Willy Wonka को देखा है? इस पर चार्ली कहता है कि हाँ, उसके बाल थोड़े अजीब हैं। Willy Wonka अपनी शक्ल दिखा के कहता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अपनी ऑफर फिर से देता है, लेकिन चार्ली फिर मना कर देता है। Willy Wonka को पूछता है कि क्या आप कभी अपने बाप से मिलने गए हो? वो दोनों उसी ग्लास एलिवेटर में Willy Wonka के फादर के पास पहुंचते हैं। उसके फादर Willy Wonka को कोई पेशेंट समझ के उसके दांत चेक करते हैं, जबकि चार्ली देखता है कि उन्होंने अपने बेटे Willy Wonka की एक एक न्यूज कट करके अपनी दीवार पे सर्टिफिकेट्स की तरह लगाई हुई है। उन्होंने इतने अच्छे दांत पहले कभी नहीं देखे और उन्हें पता चल जाता है कि उनका बेटा Willy Wonka है। Willy Wonka को फैमिली की कदर आ जाती है और वो चार्ली को एक न्यू ऑफर देता है। फिर सब लोग चार्ली की फैमिली और Willy Wonka Charlie के घर में बैठ के खाना खा रहे होते हैं। वो सब खाने के टेबल पे बातें करते हैं और साथ ही पता चलता है कि चार्ली का घर ही Willy Wonka अपनी factory में ले आया होता है। अब सब वहीं खुशी खुशी रहते हैं और यहीं मूवी एंड हो जाती है।